ICC T20 World Cup 2024 में जैसे एक अलग ही अंदास देखा जा रहा है इस टूनामेंट में अब तक काफी सारे उलट फेर देखे जा चुके हैं चाहे कनाड़ा की आर्लैंड पर जीत हो या फिर अमेरिका की पाकिस्तान पर रोज एक से बढ़कर एक मास देखे जा रहे हैं जिस का अलग टूनामेंट बहुत जादा रोमान चक हो गया है आज टूनामेंट के सुला में मुकाबले में नीदरलैंड का सामना दक्षड अफरिका यानी साउथ अफरिका से होने वाला है ये वही नीदरलैंड है जिसने पिछले दो वर्ल्ड कप में दक्षड अफरिका को हराते हुए उलट फेर किया था ऐसे में दक्षड अफरिका की टीम बिलकुल भी इस माच को हलके में लेने की कोशिश नहीं करेगी अगर दोनों टीमों की बात की जाये तो दक्षड अफरिका ने पहले माच में शिलंका को 6 विकेट से हराया था जबकि नीदरलैंड ने भी अपने पहले माच में नीपाल को 6 विकेट से हराया था नीदर लेंड और दक्षड अफरिका का ये मुकाबला नासाओ क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा जहां अभी तक कोई बैटिंग टीम सही धंग से सफल नहीं हो पाई है T20 वॉल्ल कप में अभी तक इस मैदान पर तीन मैचस खेले गए हैं तीनों ही माच में बाद में बलेबाजी करने वाली टीम की जीत हुई है ऐसे में टीम टोस जीत कर पहले गेंदबाजे करने का फैसला कर सकती है अब अगर बात करें दोनों टीमों के head-to-head मुकाबले की तो दोनों टीम अब तक T20 cricket में दोनों टीम दो बार भड़ी हैं और दोनों ही टीमों को एक एक बार जीत मिली है वैसे क्या रहेगा मौसम का हाल आईए जानते हैं एक कठिन पिछ और धीमी आउट फिल्ड जिसे टीमों को पहचानने में काफी मुश्किल हो रही है बारिश की संभावना 25 प्रतिशत है अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 की तो चलिए जानते हैं क्या है नीदर लेंड की प्लेइंग 11 इसमें माइकल लेविट, माक्स ओडाउट, विक्रम सींग, साइब्रांड, एंगल ब्रेकेट, स्कॉट एडवर्ड्स, बॉस्डी लिडे, तेजा निदामा नुरू, लोगान वैन्विक, टीम प्रिगल, पॉल वैन मिकेरेन, वीवियन किगमा शामिल है वहीं दक्षुड अफ्रिका की प्लेइंग 11 में शामिल हैं अब अगर बात करें आज की फेंटेसी 11 की तो हेंडरी क्लासन, वहीं इस टीम के कप्तान होंगे एंडरिक नौटजे जबकि आप वाइस कैटन की जिमिदारी क्विंटेन डिकॉप को दे सकते हैं अगर आप भी फेंटेसी 11 खेलना पसंद करते हैं तो इस टीम को बनाकर आप धेर सारी नाम जीच सकते हैं अगर आपने भी कोई टीम बनाई है तो हमें कॉमेंट सक्षिन में जरूर बताईए इसी जरह की क्रिकेट से रिलेटेट खबरों को देखते रहिए और बने रही हमारे साथ क्रिकेट केसरी पर